नमस्कार, मेरा नाम सत्विंदर सिंग है और मैं हूँ आपका लीडर्शिप और लाइफ कोच तो आज हम बात करेंगे लीडर्शिप पे एक ऐसे इंपोर्टेंट गुण की जो एक लीडर के लिए बहुत ही जरूरी, बहुत ही मत्वपूर्ण है और वो गुण है अपने फैसले अपने आप करना Yes, you are right, taking your own decisions on your own इसकी क्या मत्वता है, इसकी क्या importance है जो व्यक्ती अपने फैसले खुद नहीं कर पाता उसको कोई follow नहीं करता, उसको कोई अनुसरण नहीं करता कारण, इसका बहुत ही गहन कारण है एक लीडर की लोगों को अफशक्ता क्यों होती है लोग एक लीडर एक नेता क्यों चाहते हैं क्योंकि वो अपने फैसले खुद नहीं कर पाते इसलिए उन्हें एक व्यक्ति चाहिए होता है जो उनके लिए उनके भ्याब पर फैसले कर सके तो अब सूचिए अगर आप अपने फैसले खुद ही अपने फैसले नहीं कर पाएंगे तो कोई आपका अनुसरन क्यों करेगा, कोई आपको फोलो क्यों करेगा लोग अपने फैसले खुद क्यों नहीं ले पाते, आप अपने फैसले खुद क्यों नहीं ले पाते तेज का कारण हो सकता है कि शायद आपके मन में डर हो कि अगर मेरा फैसला गलत हुआ तो क्या होगा? अगर मैं सही नहीं हुआ तो क्या होगा? लोग मुझे फोलो करना छोड़ देंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता. जो बात मैं आपसे कहना चाहा रहा हूँ, वो ये नहीं है कि आप फैसले सही ले या गलत ले एक लीडर के लिए फैसला लेना ज़्यादा जरूरी होता है क्यों कहीं बार देरी से लिए फैसला गलत फैसले से भी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है आएए मैं आपकी इसमें थोड़ी से मदद करता हूँ हमारे बस दो उप्शन्स हैं दो विकल्प हैं कि मानलीज आपको जिंदगी में कोई जरूरी फैसला लेना है तो पहला उप्शन पहला विकल्प यह है कि आप वो फैसला अपने आप लें खुद लें खुद सोचें कि उ फाइदें हैं क्या नुक्सान है दूसरा विकल्प कि आप किसी और के पास जाएं और उनसे वो फैसला करवाएं कि मेरी जिंदिगे का फैसला आप कर दीजिए आप तो वो व्यक्ति क्या गरेगा वो कुछ या तो सोचेगा उसके बारे में या नहीं सोचेगा और आपको ए फैसला गलत हो सकता है तो इससे अच्छा किऊ ना आप अपना फैसला खुद करें खुद बैठें खुद उसके नफ़े नुकसान जाचें खुद देखें कि आपके इस फैसले का क्या परिनाम होगा तो अगर आपने अपने फैसले लेने खुझ शुरू कर दिये तो जनता लोग आपको फॉलो करेंगी और आपको एक अच्छे लीडर के रूप में मानेगी। अब एक जरूरी चीज है कि सही फैसले कैसे लिये जाएं। फैसला लेना और सही फैसले लेने में भी फरक होता है। एक अंतर होता है। तो इसकी मदद मैं आपकी अगले वीडियो में करूँगा कि एक सही निरने, सही फैसला कैसे लिया जाए। तो आप अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरा यूट्यूब चैनल है उसे सब्सक्राइब कीजिए, फेस्बुक पेज है उसे लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।